नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं हूं astrologer Ravi Gupta और स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही विशेष कार्यक्रम। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताऊंगा कि मिथुन राशि वाले और तुला राशि वाले आपके ऊपर वर्तमान समय में शनि की ढैया चल रही है, लेकिन 11 अक्टूबर के बाद शनि हो जाएंगे अपनी स्वयं की राशि मकर में मार्गी और शनि की ढैया जो है आपके जीवन में प्रारंभ हुआ था 24 जनवरी सन 2020 को और शनि की ढैया आपके जीवन में समाप्त होने वाली है 29 अप्रैल सन 2022 को। तो मैं आपको बताऊंगा कि 11 अक्टूबर से लेकर के 29 अप्रैल 2022 के मध्य में ये जो 7 महीने आपके जीवन में बचेगा, आखिर क्यों शनि आपके ऊपर ढैया का शुभ और चमत्कारी फल प्रदान करेगा। वास्तविक रीजन के साथ बात करूंगा और एक एक पहलू पे आपको जानकारी दूंगा और साथ में इसके प्रभाव को, इसके चमत्कारी प्रभाव को आप किस प्रकार से शुभ और लाभकारी और ज्यादा बना सकते हैं, इसकी संपूर्ण जानकारी मैं आपके समक्ष प्रस्तुत करूंगा। प्रिय मिथुन राशि और तुला राशि वाले, ज्योतिष शास्त्र में कहा जाता है कि जब भी गोचर में शनि देव चंद्र राशि से यानी चंद्र कुंडली से चतुर्थ स्थान या अष्टम स्थान पर विराजमान होते हैं तो उस राशि के ऊपर शनि की ढैया लग जाती है। शनि को न्यायपालक, पिछले जन्म के कर्म पालक और इस जन्म के भी जो है कर्म पालक माने जाते हैं, यानी कर्म के फल देने वाले माने जाते हैं। ज्योतिष शास्त्र में शनि को जो है जस्टिस यानी जज का पदवी दिया गया है और आप किसी भी जन्म में कोई भी कर्म करेंगे, अगर आप वास्तविक जीवन पे जी रहे हैं तो शनि आपको इसका फल देगा ही देगा, क्योंकि एकमात्र ऐसे ग्रह हैं और एक ऐसे देवता हैं कि राजा हो महाराजा हो, यानी रंक हो या राजा हो, ईश्वर हो या मनुष्य हो, कोई भी हो, सभी को ये जो है अपने फल को देने पे मजबूर रहते हैं, क्योंकि इनको ब्रह्म के द्वारा न्यायपालक की अवधि दी गई है, यानी अवधा दिया गया है। ज्योतिष शास्त्र में शनि के साढ़े साती को और ढैया को मनुष्य के जीवन में ज्यादा कह सकता हूं कि कर्म के अनुसार फल देने की स्थितियों में रखा जाता है। साढ़े साती जो होता है यह भी मनुष्य के जीवन में शुभ अशुभ फलों को देते हैं और ढैया भी जो होता है यह भी मनुष्य के जीवन में शुभ और अशुभ फलों को देते हैं।
ढैया जो होता है यह ढाई वर्ष का होता है और 10-10 महीनों का तीन शेड्यूल में इसको बांटा जाता है। यानी ढैया में भी 10 महीने जो होते हैं बहुत संघर्षकारी होते हैं, फिर 10 महीने जो होते हैं मानसिक स्थितियों से लेकर के तनाव की स्थितियों और पारिवारिक से लेकर के स्वास्थ्य की स्थितियों को खराब करने वाले होते हैं, और बाकी जो 10 महीने होते हैं यह लाभकारी होते हैं। लेकिन इस बार ऐसा क्या हुआ कि मिथुन राशि और तुला राशि वाले आपके ऊपर शनि का ढैया का बहुत ज्यादा शुभ प्रभाव नहीं मिला। इसका वास्तविक रीजन क्या था पहले यह सुनिए। सर्वप्रथम देखिए क्या हुआ कि शनि जब गोचर में मकर राशि में ही आए, क्योंकि शनि जो है अपनी स्वयं की राशि मकर में गोचर कर रहे हैं, लेकिन इसके बाद भी बहुत ज्यादा शुभ फल नहीं दे पाए। इसका वास्तविक रीजन ये था कि शनि भले ही मकर राशि में थे, लेकिन जब शनि के ढैया को शुभ फल देने की स्थितियों में आए तो शनि जो है ये वक्र अवस्था में आ गए। ज्योतिष शास्त्र में कहा जाता है कि कोई भी पापी ग्रह अगर अपनी राशि को छोड़कर के दूसरी राशि पे वक्री होता है तो शुभ फलदायी रहेगा, लेकिन अपनी राशि पे अगर वह वक्री होता है तो बहुत ज्यादा शुभ फलदायी नहीं रहेगा। और शनि वर्तमान समय में गोचर में जो है ये वक्री भी चल रहे हैं, जो ये 11 अक्टूबर से मार्गी हो जाएंगे। दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी देखिए क्या हुआ कि जब शनि वक्री थे ये तो बात अलग है, लेकिन 2020-21 में क्या हुआ, शनि का जो है पाया जो रहा वो लोहा का रहा। लोहे के पाया में शनि देव को जो है अत्यधिक दुष्ट प्रभाव देने वाला, अत्यधिक तनाव की स्थिति में और पूर्ण रूपेण पापी ग्रह का फल देने की स्थितियों में ले आता है। यही कारण है कि शनि को लोहे की पाया में रहने के कारण शुभ फल की प्राप्ति नहीं हुई। और सबसे महत्वपूर्ण बात यह रहा कि शनि जो है वर्तमान समय में चंद्रमा के नक्षत्र श्रवण पे गोचर कर रहे थे। यही कारण है कि शनि जो है सुफलदायी नहीं हुए, क्योंकि चंद्रमा मन के कारक हैं और शनि और चंद्रमा की युति के कारण जो होता है ये विष योग की उत्पत्ति हो जाती है। यही कारण है कि तनाव और परेशानियों से मुक्ति नहीं मिला। लेकिन 11 अक्टूबर से शनि मार्गी हो जाएंगे और 18 फरवरी से शनि अपने नक्षत्र को चेंज करके जो है धनिष्ठा नक्षत्र यानी मंगल के नक्षत्र में चले जाएंगे। कम से कम 20 योग की स्थिति तो समाप्त होगी। यही कारण है, देखिए क्या हुआ, शनि का ढैया जब आपके जीवन में आया तो आपके घरेलू, मिथुन राशि की बात करता हूं, मिथुन राशि वाले, जब शनि की ढैया आपके जीवन में आया तो घरेलू उलझनों की स्थितियों को उत्पन्न किया, आय के स्रोतों को नहीं बढ़ने दिया, पारिवारिक क्लेश की स्थितियों को उत्पन्न किए, पदोन्नति प्रमोशन में आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ा, संतान के कारण आप बहुत ज्यादा चिंतित रहे, पेट की समस्या, पैरों की समस्या से आप परेशान रहे। इसके अलावा ससुराल पक्ष के अलावा दाम्पत्य जीवन में पूर्ण रूपेण सुख फल ये नहीं दिया। जब शनि 11 अक्टूबर से मार्गी हो जाएंगे तो ये शनि का मात्र 7 महीने का ढैया का जो फल रहेगा आपके ऊपर में जो है सर्वप्रथम क्या क्या शुभ फल देगा। सर्वप्रथम आपके भाग्योन्नति और प्रमोशन के रास्तों को खोल देगा।
आपके जीवन में आपके सीनियर अधिकारी और पिता से तालमेल जो खराब चल रहे थे, इसके रास्तों को खोल देगा। परिवार के लोग आपसे जो विमुख हो चुके थे, उनके द्वारा रिश्ते ठीक हो जाएंगे। पैसे एकदम नहीं बच पा रहे थे, पैसे बचने चालू हो जाएंगे। इसके अलावा जो है, आप किसी भी तथ्यों पे अपनी बातों को दूसरों के समक्ष जो नहीं प्रकट कर पाते थे, अपनी बातों को प्रकट कीजिएगा। पंचम स्थान पे पूर्ण रूपेण दृष्टि होने के कारण जो है संतान की तरक्की के रास्ते खुलने चालू हो जाएंगे। ढैया के समय में जो भी आपने दुख सहा, आपने जो कष्ट सहा, उसका पूर्ण रूपेण जो है शुभकारी फल आपको मिलना चालू हो जाएगा। सर्वप्रथम उच्च शिक्षा के साथ पुरानी नौकरियों में जो स्थितियां खराब हो चुकी थी, इसमें सुधार की योग बनने चालू हो जाएंगे और पेट पैरों के कष्ट से भी निजात मिलना चालू हो जाएगा। आपकी बहुत पुरानी प्रॉपर्टी या सरकार से रिलेटेड किसी प्रकार का भी विवाद संपत्ति का, या फिर आपको जो भी सरकार से पैसे लेने थे वो नहीं मिल पा रहे थे इंक्रोचमेंट वगैरह के, वो सारे मिलने चालू हो जाएंगे। और सर्वप्रथम आपके और आपके दाम्पत्य जीवन में वैचारिक मतभेद समाप्त होंगे, लव रिलेशन में भी वैचारिक मतभेद समाप्त होंगे, लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का बड़ा लाभ दिखना चालू हो जाएगा सात महीने में। और बुरे से बुरे परिस्थितियों में भी आप बहुत ज्यादा आत्मनिर्भर और सुखद फील करने वाले रहिएगा। यही बात अगर तुला राशि वाले आपके लिए करना चाहेंगे तो जब तुला राशि में शनि का ढैया आपके जीवन में चला तो क्या हुआ? आपके जीवन में माता के स्वास्थ्य को यह खराब कर दिया, संपत्ति क्या प्राप्त होगी, उल्टी संपत्ति जाने की स्थितियों को उत्पन्न कर दिया। परफेक्ट आप किसी से प्रेम करते थे लेकिन प्रेम की स्थितियों को इन्होंने खराब कर रखे थे। इसके अलावा जो है आपको संतान सुखों में बाधा, संतान से क्लेश, मानसिक तनाव, नौकरी प्रमोशन में बाधा, पिता और माता से अस्थिरताएं, साथ में मन चाहा जगह स्थानांतरण भी नहीं हुआ, प्रमोशन और पदोन्नति में भी आपके जीवन में समस्याएं उत्पन्न होने लगे और इतने ज्यादा डिप्रेस्ड और तनाव की स्थितियों में रहे आप कि आपकी क्वालिटी की क्षमता तो कोई नहीं देख पाया, आप भी अपनी क्षमता और अपनी क्वालिटी दूसरों के समक्ष पूर्ण रूपेण प्रेजेंट नहीं कर पाए। तो जब शनि की ढैया आपके जीवन में ग्यारह अक्टूबर से शुभ फल देने लगेगा और ये उनतीस अप्रैल दो हज़ार बाईस तक शनि की जो ढैया लास्ट बचेगी, ये सात महीने में क्या-क्या शुभ फल मिलना चालू होगा। सर्वप्रथम आपके जीवन में नए-नए नौकरियों के बहुत ही अच्छे अच्छे अपॉर्चुनिटी मिलने चालू हो जाएंगे। आपके जीवन में मन चाह प्रमोशन और पदोन्नति और स्थानांतरण के योग बनने चालू हो जाएंगे। आप पॉलिटिक्स के पद पे हैं, प्रशासनिक पद पे हैं या फिर किसी भी अहम पद पे हैं, खास करके जासूस है या किसी रिसर्च के क्षेत्र में है, खास करके इंजीनियरिंग वगैरह के क्षेत्र में है, जीवनों में जो उलझनों की स्थितियां उत्पन्न हुई, इन सभी प्रकार की समस्याएं दूर होंगी और आपको एक महत्वपूर्ण पद के साथ में एक अच्छे जॉब का ऑफर तक प्राप्त होने चालू हो जाएंगे। इसके अलावा जो है शनि आपके कुंडली में आपके लोगों के समक्ष आपके स्थितियों को बढ़ाएगा, आपके महत्व को बढ़ाएगा, आपके कॉन्फिडेंट में यह वृद्धि करने वाला रहेगा, यानी आत्मविश्वासी बनाएगा।
आप दूसरों के अपनी बातों से आकर्षित करिएगा, अर्थात इंप्रेस करिएगा। और इसके अलावा जो है कर्ज की मुक्ति के भी रास्ते जीवन में यह खोलना प्रारंभ कर देगा। आप अपने कारण से ज्यादा नहीं, अपने संतान के स्वास्थ्य को लेकर के, करियर को लेकर के, शिक्षा को लेकर के परेशानियां जो चल रही थी वह परेशानियां को दूर करेगा। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट पे आपने पैसे लगाए थे लेकिन बहुत ज्यादा धन की प्राप्ति नहीं हो रही थी, यह शनि के ढैया में वह पूर्ण रूपेण जो है शुभ फलदायी ढैया में लाभ की प्राप्ति होने चालू हो जाएंगे। इसके अलावा जो है आप अपने जीवन में संपत्ति का निर्माण कर पाइएगा। जो खानदानी प्रॉपर्टी बिक चुका था या आपके प्रॉपर्टी थे लेकिन आप उसमें कंस्ट्रक्शन का काम चालू कर रहे थे लेकिन वो रुक गया था, वह पुनः प्रारंभ होना चालू हो जाएगा और आपके जीवन में सारे फंसे हुए पैसे भी निकल जाएंगे। यानी ये बहुत ही शुभ और लाभकारी फल है। हालांकि विदेश यात्राओं को यह बढ़ाएगा और शत्रु और ऋण यानी कर्ज से मैं पहले भी बोला हूं कि मुक्ति कराने वाला रहेगा। यानी मिथुन राशि और तुला राशि वाले, यह शनि का ढैया आपके ऊपर अत्यधिक शुभ और लाभकारी फल देने वाला है। अब प्रश्न ये उठता है कि इसके प्रभाव को और अच्छा आप किस प्रकार से कर सकते हैं। इसके प्रभाव को अगर और शुभ और लाभकारी बनाना चाहते हैं तो सर्वप्रथम 11 अक्टूबर के बाद जो है आपको अपने से नीचे या अपने से बड़े जो भी लोग हैं उनका महत्व देना है, उनको सम्मान देना है और बुरे से बुरे परिस्थितियों में उन लोगों को पर दुराचार, अत्याचार या अहंकारी प्रवृत्ति नहीं लानी है। अगर इस प्रकार की प्रवृत्तियां लाते हैं तो शनि का प्रभाव शुभ नहीं मिल पाएगा ढैया का। इसके अलावा जो है आपको शनिवार के दिन लोहे का कोई भी पात्र या सरसों का तेल या सरसों नहीं खरीदना है, परंतु शनिवार के दिन जो है आपको सूर्यास्त के बाद पीपल पेड़ में सरसों तेल का या फिर तिल के तेल का दीपक अवश्य जलाना है, या आप शनिवार को ना खरीद के और किसी दिन परचेज कर सकते हैं। इसके अलावा जो है शनिवार के दिन आपको कंटिन्यू कम से कम एक बार या दो बार शाम के समय, सुबह नहीं, हनुमान चालीसा का पाठ करना है। काले गुलाब जामुन, काले तिल की लड्डू या फिर काले कोई भी प्रकार के मिठाइयाँ जो हैं यह गरीबों को आपको खिलाना है। अगर आप खिचड़ी खिलाते हैं तो शनि के ढैया का प्रभाव और कम पड़ेगा और और ज्यादा शुभ और लाभकारी फल आपके जीवन में प्राप्त होने चालू हो जाएंगे। आप यह उपाय करके तो देखिए। ऐसे भी मुझे पता है कि 11 अक्टूबर से शनि के ढैया का प्रभाव होने वाला है शुभ और मिलेगा जिंदगी में लाभ। प्रिय दर्शकों, आज मैंने मिथुन राशि और तुला राशि वाले आपके ऊपर शनि का अंतिम 7 महीना क्या शुभ और लाभकारी चमत्कारी फल मिलेगा और क्यों मिलेगा, इसकी संपूर्ण जानकारी दी है। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से पूर्ण रूपेण संतुष्ट होंगे। तो आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। मैं हूं astrologer Ravi Gupta, मेरा नमन स्वीकार करिए।